नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। PM मोदी पर BBC की प्रतिबंधित डॉक्यूमेंट्री का विरोध करने के एक दिन बाद ही कांग्रेस नेता अनिल एंटनी ने इस्तीफा दे दिया। अनिल एंटनी कांग्रेस नेता एके एंटनी के बेटे हैं। डॉक्यूमेंट्री विवाद पर अनिल ने सरकार के समर्थन में ट्वीट किया था, जिसके बाद से वो लगातार विरोधियों के निशाने पर थे और उन पर ट्वीट डिलीट करने का दबाव बनाया जा रहा था। अनिल एंटनी ने बुधवार को कांग्रेस के सभी पदों से इसके बाद इस्तीफा दे दिया। उन्होंने ये फैसला PM मोदी पर bbc documentary का विरोध करने के बाद मिल रही धमकियों के चलते लिया। इस्तीफा देने के बाद उन्होंने एक ट्वीट भी किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि मैंने कांग्रेस से अपने सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। अनिल ने ट्वीट कर कांग्रेस नेता शशि थरूर, केरल के कांग्रेस वर्कर्स के साथ ही अन्य नेताओं का भी धन्यवाद किया और लिखा, मुझ पर ट्वीट वापस लेने का दबाव डालने वाले लोग वे थे जो अभिव्यक्ति की आज़ादी के समर्थन की बात करते हैं, लेकिन मैंने मना कर दिया। बीबीसी विवाद पर अनिल एंटनी ने कहा था कि बीबीसी के विचारों को भारतीय संस्थानों पर तरजीह देना देश की संप्रभुता को कमजोर करेगा। ट्वीट में अनिल ने यह भी लिखा था कि ब्रिटेन के पूर्व विदेश सचिव जैक स्ट्रॉ के विचारों का जो लोग समर्थन करते हैं वो भारतीय संस्थानों के लिए एक खतरनाक मिसाल कायम कर रहे हैं। उन्होंने इराक युद्ध के पीछे भी जैक स्ट्रॉ का ही दिमाग बताया था। उन्होंने कहा कि बीजेपी के साथ बड़े मतभेदों के बावजूद इससे हमारी संप्रभुता कमजोर होगी। अनिल एंटनी ने केरल के वायनाड में राहुल गांधी को जिताने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। अनिल देश के प्रमुख मुद्दों पर भी अपना ओपिनियन लगातार रखते रहे हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने पार्टी का डिजिटल वॉर रूम तैयार किया था और राहुल गांधी के लिए वायनाड संसदीय क्षेत्र का सोशल मीडिया हैंडल भी संभाला। डिजिटल कैंपेनिंग प्लानर भी वही थे। वर्तमान में वो केरल प्रदेश कांग्रेस कमेटी KPCC की डिजिटल मीडिया और AICC की सोशल मीडिया और डिजिटल कम्युनिकेशन सेल में कन्वीनर थे। अनिल एक सफल बिजनेसमैन भी हैं। अनिल एंटनी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एके एंटनी के पुत्र हैं। अनिल एंटनी ने यूएस से स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से स्नातक किया है। उन्होंने त्रिवेंद्रम के कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से आगे की पढ़ाई पूरी की। वो पीथिया डाटा कंपनी के एमडी हैं और कास्पर लैब्स समेत कई स्टार्टअप के एडवाइजर भी रह चुके हैं। Anil Antony Indo German young leaders का हिस्सा भी रह चुके हैं। 2019 में बर्लिन में हुई कॉन्फ्रेंस में उन्होंने देश का प्रतिनिधित्व किया था। इससे पहले वो जापान के India global future leaders interaction programme का भी हिस्सा रह चुके हैं। अब इस पर आपकी क्या कुछ राय है, जरूर हमें कमेंट करके बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।